हे गाइस, कैसे हो सब लोग? Welcome to Apna College. और आज हम करने वाले हैं एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक जिसका नाम है एमोज Algorithm, और ये बेस्ड है जो हमने प्रीवियस टॉपिक सीखा था Square Root Decomposition के। सो देखते हैं ये क्या है। सो जो प्रॉब्लम्स का जनरल स्ट्रक्चर होता है जब हमें एमोज Algorithm यूज़ करना होता है वो कुछ ऐसा सा होता है। You are given an array of size n and q queries. हमें एक एरे गिवन होगा और हमें क्यू क्वेरीज गिवन होंगी, राइट? या फिर कुछ ऐसा होगा that is reducible to a array, right? So each query is a range query, ठीक है, कोई भी क्वेरी होगी वो रेंज क्वेरी होगी। In each query we have to perform some operation and output answer of each query, ठीक है, कुछ ऑपरेशन करना होगा और फिर उसका आंसर हमें आउटपुट करना होगा। सो इसका जो ब्रूट फोर्स अप्रोच है वो तो बहुत ही आसान है, बिल्कुल सेम एज अपना Square Root Decomposition. For each query हम क्या करेंगे, compute the answer for that query, एक लूप लगा के और उसका आंसर कंप्यूट कर लेंगे और jump on to the next query, ठीक है। सो इसमें हर किसी क्वेरी का जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो ऑर्डर ऑफ एन, और हमारे पास क्यू क्वेरीज हैं तो टोटल टाइम हो जाएगा order of n into q, right. और बहुत सारे क्वेश्चंस में हम ये अफोर्ड नहीं कर पाते, so that's why we have to optimize it. So जो इसका एफिशिएंट सॉल्यूशन होगा that will be using Mo's Algorithm. और इसमें हम क्या कर रहे होंगे, इसके जो स्टेप्स हैं वो ध्यान से देखिए कि input all the query simultaneously. इसका क्या मतलब है कि सारी की सारी क्वेरीज को ले लो एक साथ, अभी किसी को आंसर मत निकालो, लेकिन सबको इनपुट ले लो, राइट। और फिर क्या करो, sort the queries in a particular fashion. और ये जो पर्टिकुलर फैशन है ये अभी हम देखने वाले हैं, राइट। और ये जो स्टेप है, this step is known as offline processing of queries. Offline processing का क्या मतलब है कि भाई पहले मैंने सारी क्वेरीज ले ली और उन्हें सॉर्ट कर दिया। अब सॉर्ट करने के बाद ऐसा हो सकता है कि जो मेरी दूसरे नंबर की क्वेरी है वो चौथे पोजीशन पे पहुंच जाए और जो चौथे नंबर की क्वेरी है वो पहले पोजीशन पे पहुंच जाए। तो जो बाद में क्वेरी आई थी उसको मैंने पहले सॉल्व कर दिया और जो पहले क्वेरी आई थी उसको मैंने बाद में सॉल्व कर दिया। So that is called offline processing. और ऑनलाइन प्रोसेसिंग क्या होती है कि जैसे जैसे क्वेरी आ रही है, राइट, मैंने एक क्वेरी ली उसका आंसर दे दिया, फिर दूसरी क्वेरी ली उसका आंसर दे दिया। So that is online processing of queries. So इसमें हम करते क्या हैं, जो स्पेशल फैशन था वो देखिए क्या है। मान लीजिए आपके पास एरे है वही कि one five minus two, six eight minus seven, two one eleven, right, और आपके पास क्वेरीज हैं एल आर वाली, ठीक है। सो इसको जो हम सॉर्ट करते हैं क्वेरीज को वो ऐसे करते हैं कि अगर हमारा जो एल है, राइट, किसी किन्हीं दो क्वेरीज का हमारा एल अगर सेम रूट एन के ब्लॉक में लाई कर रहा है, मान लीजिए अगर हमारा एल इस रूट एन के ब्लॉक में लाई कर रहा है, और तो हम क्या करेंगे, जिस क्वेरी का आर बड़ा होगा, राइट, उसको पहले रख देंगे और जिस क्वेरी का आर छोटा होगा उसको बाद में रख देंगे। और वहीं अगर ये वाला केस नहीं है, सो जिसका एल पहले वाले रूट एन के ब्लॉक में लाई करेगा उसको पहले रख देंगे और जिसका एल दूसरे वाले रूट एन के ब्लॉक में लाई करेगा या फिर आगे वाले रूट एन के ब्लॉक में लाई करेगा उसको आगे रख देंगे, ठीक है।
सो इससे क्या फ़ायदा होने वाला है वो अब देखिए। सो एग्जाम्पल देखिए सॉर्टिंग हम कैसे करते हैं। मान लीजिए, सो अब ध्यान से देखिए कि जो पहला ब्लॉक होगा वो होगा मेरा ज़ीरो से टू का। सो हमने देखा भाई वन और टू ये तो सेम ब्लॉक में लाई करेंगे ज़ीरो से टू में, बट जो टू वाला है इसका आर बड़ा है तो इसको हम पहले रख दिया, और वन टू सिक्स का आर थोड़ा छोटा था तो हमने इसको बाद में रख दिया, और क्योंकि सेवन टू एट का जो एल है वो ही बड़ा है, दूसरे ब्लॉक में लाई कर रहा है, तो हमने उसको आगे रख दिया। तो इसमें जो वेरिएबल्स होंगे, राइट, इसमें जो हम कर रहे होंगे ना इस एल्गोरिथम में, हम सिंपली कंप्यूट करेंगे अपना आंसर और वही इतना एफिशिएंट होगा कि वो हमें एन क्यू रूट एन का सॉल्यूशन मिल जाएगा। सो इसके जो वेरिएबल्स हैं वो चार वेरिएबल्स होते हैं, current L, current R, L और आर. करंट एल और करंट आर क्या है कि अभी तक जो मेरे दो वेरिएबल्स जो आगे पीछे होने वाले हैं वो इन पोजीशंस पे है, और एल आर क्या है मेरे करंट क्वेरी के एल आर्स कि मेरे को इनका इस रेंज में आंसर चाहिए। So these are the pointers to the current computed answer, और एल आर क्या है मेरे pointers pointing to the required query, right. So हमारे चार केसेस बन सकते हैं। पहला केस तो ये हो कि भाई जो आपका करंट एल है वो पीछे है अपने क्वेरी के एल से, राइट, या फिर ये हो सकता है जो आपका करंट एल है वो आगे हो आपके क्वेरी के एल से, और जो आर पे केसेस बनेंगे वो दो केस बन जाएंगे, वही कि आपका करंट आर पीछे हो आपके आर से, या फिर आपका करंट आर आगे हो आपके क्वेरी के आर से। सो, जब पहला केस होगा मेरा कि अगर मेरा करंट एल छोटा है तो इंक्रीज़ कर देंगे करंट एल को, अगर मेरा करंट एल बड़ा है तो उसको डिक्रीज़ कर देंगे, करंट आर छोटा है तो इंक्रीज़, और करंट आर बड़ा है तो उसे डिक्रीज़ कर देंगे, राइट। सो एक ड्राई रन करके देखते हैं। सो, हमारा एरे ये वाला था, राइट। सो मान लो अपना करंट एल है जीरोथ पोजीशन पे और करंट आर है एट्थ पोजीशन पे। सो इसका जो करंट सम है वो है twenty five, that is the sum of the array, right. So उसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले मेरा करंट एल आगे आएगा और एल तक कोइंसाइड कर जाएगा जब तक कि मेरे एल आर करंट एल और करंट आर के कोइंसाइड नहीं हो जाते। सो ये आगे आया तो मेरा करंट सम अपडेट हो गया ट्वेंटी फोर से, क्योंकि पहले ट्वेंटी फाइव था, वन हट जाएगा तो ट्वेंटी फोर। फिर मेरा करंट एल फिर से आगे आएगा, सो ट्वेंटी फोर में से फाइव भी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो नाइनटीन आ जाएगा। Then मेरा करंट एल और आगे आया और वो एल से कोइंसाइड कर गया, तो जो मेरा करंट सम हो जाएगा that will be nineteen plus two that is twenty one. अब मेरा करंट आर पीछे आना शुरू कर देगा। सो करंट आर मेरा जब पीछे आया तो twenty one minus eleven equals to ten, ठीक है, तो मेरा करंट सम टेन के बराबर आ जाएगा। Then मेरा करंट आर फिर से पीछे आया तो टेन माइनस वन नाइन, हमारा करंट सम उससे अपडेट हो जाएगा। एंड then मेरा करंट आर फिर से पीछे आया और आर के साथ कोइंसाइड कर गया तो मेरा करंट सम हो जाएगा सेवन, और that is the required queries answer. So जो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो क्या होगी वो देखते हैं।
सो हमारी नंबर ऑफ क्वेरीज थी क्यू, तो सॉर्ट करने के लिए क्वेरीज को हमारा टाइम लग जाएगा क्यू लॉग क्यू, राइट, और call for all the blocks, right, यानी कि सारी ब्लॉक्स पे कॉल करने के लिए हमारा जो टाइम लगेगा वो ऐसा लगेगा, वो लगेगा कि जो एन रूट एन है, sorry N by root N है, that is the number of blocks, क्योंकि टोटल मेरे एलिमेंट्स थे कितने, एन, और मैंने उसे रूट एन के ब्लॉक्स में तोड़ा था, राइट। सो यानी मेरे नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं, and for each block, so अगर मेरा एल एक पर्टिकुलर ब्लॉक में है तो जो मेरा आर है वो पूरे एन एरे पे दौड़ सकता है। इसको ध्यान से समझो कि अगर जो मेरा एल है अगर वो एक पर्टिकुलर ब्लॉक में है, राइट, सो जो मेरा आर की वैल्यूज़ हो सकती हैं वो पूरे एरे पे जा सकती हैं, right. So that will be the instances of R, और the number of times change in value of current L वो कितनी हो जाएंगी, root N, that is the number of blocks into Q, जो कि क्वेरीज होंगी। सो जो टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो ये हो जाएगी कि this value plus this value, so वो हो जाएगा order of N plus Q into root N. So let's code it guys. So Amos algorithm के प्रोग्राम में हम इस बार क्या करने वाले हैं, सम कंप्यूट करने वाले हैं फ्रॉम एल टू आर, जो भी हमें क्वेरीज दी जाएंगी। तो उसके लिए सबसे पहले नंबर ऑफ एलिमेंट्स ले लेते हैं अपने एरे में, इंट एन सीन एन। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक एरे बना लेंगे एन साइज का और अपना इनपुट ले लेंगे। सो इनपुट लेने के बाद हमारे पास एन तो आ ही चुका है, तो एक रूट एन वेरिएबल भी डिक्लेयर कर लेते हैं, क्योंकि हमारा जो रूट एन वेरिएबल है वो कंपेयर फंक्शन में भी यूज़ होने वाला है। जब हम अपनी सॉर्ट करेंगे क्वेरीज तो इसको ग्लोबली डिक्लेयर कर लेते हैं और इसको इनिशियलाइज कर लेंगे हम अपने मेन फंक्शन में। सो इन जनरल जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे ऑफ कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव programming, सो उसमें रूट एन की वैल्यू ग्लोबली फिक्स्ड लेना ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है rather than declaring it on the run time. So इस प्रॉब्लम में तो हम रन टाइम पे डिक्लेयर कर रहे हैं, बट जनरली अगर आप उसके फिक्स लोगे लाइक अप्रॉक्सीमेटली 900 और 800 तो वो ज़्यादा एफिशिएंटली काम करता है। सो रूट एन कितना हो जाएगा, square root of N, right. और इसमें हमने S Q R T L use किया है क्योंकि ये ज़्यादा एफिशिएंट होता है एस क्यू आर टी से। फिर उसके बाद हम अपनी नंबर ऑफ क्वेरीज ले लेंगे। क्वेरीज इनपुट लेने के बाद हम क्वेरीज के एल और आर ले लेते हैं, राइट। सो उसके लिए मैं एक स्ट्रक्चर डिक्लेयर करूँगा, right, struct capital Q राइट। और इसमें मेरे तीन वेरिएबल्स होंगे, एक होगा मेरा एल, एक होगा आर और एक इंडेक्स। इंडेक्स क्या होगा कि वो किस पोजीशन पे आई है मेरी, मतलब पहली बार आई है, दूसरी बार आई है, जो क्वेरी है क्वेरी का इंडेक्स नंबर वो होगा index. So int I D X L और आर, ठीक है। और एल और आर मेरा क्या होगा, क्वेरी के एल और आर्स, ठीक है। सो अपनी क्वेरीज इनपुट लेते हैं, राइट। सो हमारा पहला स्टेप क्या था कि सारी की सारी क्वेरीज इनपुट ले लो और फिर उन्हें सॉर्ट कर दो। So for int I equals to zero, I less than queries, I plus plus, int L R, cin L R, right. So Q I. So इससे पहले मेरे को एक क्वेरीज का एरे भी डिक्लेयर करना पड़ेगा, राइट। सो वो हम डिक्लेयर कर लेते हैं यहाँ पे ग्लोबली, कैपिटल एन साइज का, जो कि होगा दस की पावर पाँच प्लस दो, right. So Q I dot L में हम एल डाल देंगे, इसी को कॉपी कर लेते हैं। So Q I dot R में हम डाल देंगे R, and Q I dot index में हम डाल देंगे अपना करंट आई, राइट। अब हमने इनपुट तो ले लिया क्वेरीज, अब हमें इन्हें सॉर्ट करना है और सॉर्ट भी किसी पर्टिकुलर फैशन में करना है, तो वो फैशन हमें अलग से बाहर डिक्लेयर करना पड़ेगा। So sort Q comma Q plus queries, क्योंकि क्वेरीज जितनी मेरी क्वेरीज हैं, एंड then वो जो पर्टिकुलर फैशन है उसके लिए हम एक अलग से कंपेयर फंक्शन बनाएंगे। सो कंपेयर फंक्शन जो हमने देखा था वही अब हम लिखने वाले हैं। सो बूल कंपेयर और क्यू क्यू वन, सो दो हम क्यू डेटा टाइप या क्यू स्ट्रक्चर की क्वेरी इंस्टेंसेस लेंगे और वो किस बेसिस पे सॉर्ट होने वाले होंगी वो अब हम लिखने वाले हैं। सो इफ मेरा Q one dot L by root N is equals to Q two dot L by root N, तो हम सिंपली क्या कर देंगे, जिसका आर बड़ा है वो वाली क्वेरी को पहले रख देंगे। So return Q one dot R should be greater than Q two dot R, ठीक है। और अगर ये सेम ब्लॉक में लाई नहीं कर रही हैं तो जो पहले ब्लॉक में लाई कर रही है उसको पहले रख देंगे। Return Q one dot L by root N should be less than Q two dot L by root N, ठीक है। सो ये हमारा कंपेयर फंक्शन भी बन गया। और अब हमने अपनी क्वेरी को सॉर्ट कर लिया है। अब हमें बिल्कुल सिंपल सा काम करना है कि ऑफलाइन प्रोसेसिंग करनी है। सो नॉर्मली जैसे हम क्वेरी को आंसर करते थे वैसे ही आंसर कर देंगे। तो उसके लिए हम अपने चार वेरिएबल्स बना लेते हैं। उससे पहले जो मेरा आंसर स्टोर कर रहा होगा वेक्टर, उसे डिक्लेयर कर लेते हैं। So vector इंट आंसर, और इसका साइज होगा क्वेरीज के जितना, क्योंकि क्वेरीज की जितनी नंबर ऑफ क्वेरीज आ रही है मेरे पास। अब अपने चार वेरिएबल्स डिक्लेयर कर लेते हैं, current L, current R, L और आर। बेसिकली एल और आर तो मुझे उसमें से मिल भी जाएंगे, सो उसके इंस्टेंसेस डिक्लेयर कर रहे हैं हम। सो इंट करंट एल, इसको हम इनिशियलाइज कर देंगे ज़ीरो से, राइट, और करंट आर को भी हम इनिशियलाइज कर देंगे माइनस वन से। सो ये क्या दर्शा रहा है कि मेरा current R less than current L है, तो अभी मैंने कुछ भी नहीं देखा और अभी मेरी स्टार्टिंग है, और एल और आर डिक्लेयर कर लिए हमने। उसके बाद एक करंट आंसर भी रखेंगे जो कि करंट एल और करंट आर की जो रेंज है उसको डिफाइन कर रहा होगा। Int current answer equals to zero, right. अभी कुछ सम ही नहीं है तो हमने उसको ज़ीरो से इनिशियलाइज कर दिया। अब हम एक एक करके क्वेरीज पे जाएंगे और उनका आंसर कंप्यूट करेंगे। So for int I equals to zero, I less than queries, I plus plus, then L और आर में अपने प्रेजेंट क्वेरी के एल आर्स ले लेते हैं। So L equals to Q I dot L, R equals to Q I dot R, ठीक है। सो क्योंकि ये वन बेस्ड इंडेक्सिंग होगी इन एल और आर्स की, और हम सारा आंसर जो है जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग में करेंगे, तो एल को एक से डिक्रीज कर लेते हैं, आर को भी एक से डिक्रीज कर लेते हैं, ठीक है। अब हम अपने वो चार केसेस लिखने वाले हैं, जब मेरा करंट एल छोटा है और करंट एल बड़ा है, या फिर मेरा करंट आर छोटा है आर से, या फिर मेरा करंट आर बड़ा है आर से। तो सबसे पहले हम कौन सा केस लिख रहे हैं, जब मेरा करंट आर छोटा है अपने आर से। सो वाइल आपका current R is less than my present R, तो क्या करो भाई, करंट आर मेरा छोटा है, तो इस केस को ध्यान से देखो, मेरे को करंट आर को इंक्रीज़ करना है। सो इंक्रीज़ करने का क्या मतलब है कि मेरा करंट आर छोटा था तो मेरे को इसको आगे बढ़ाना है। सो आगे बढ़ाने के लिए पहले मैं करंट आर को इंक्रीज़ करूंगा और फिर उसकी वैल्यू जो आएगी वो अपने करंट आंसर में इनकॉर्पोरेट कर लूँगा। So current R plus plus and current answer plus equals to array of current answer, sorry current R, ठीक है। सो मेरा पहला केस तैयार हो गया है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट केस पे, जो कि है कि वाइल आपका current L is greater than L, right. So इस केस में हम क्या करेंगे, फिर से हमें इंक्लूड ही करना है एलिमेंट, तो पहले करंट एल को एक से कम कर लेंगे और फिर उसका आंसर अपने करंट आंसर में इनकॉर्पोरेट कर लेंगे। So current L minus minus and current answer plus equals to A of current L, right.
अब बढ़ते हैं अपने तीसरे केस की तरफ, जो कि है जब मेरा करंट एल छोटा होगा मेरे एल से। So while current L is less than L, तो उसमें हम क्या करेंगे कि भाई मेरा करंट एल छोटा है, यानी पहले मुझे इसका आंसर हटाना पड़ेगा तब मैं करंट एल को आगे ले जा सकता हूँ, राइट। सो करंट आंसर में से माइनस कर देंगे हम ए ऑफ करंट एल और अपने करंट एल को इंक्रीज कर देंगे। और लास्ट केस पे बढ़ते हैं जब मेरा करंट आर बड़ा होगा मेरे आर से। So while current R is greater than my R, तो वही सेम कहानी करनी है कि भाई मेरा करंट आर बड़ा है आर से, तो मैं पहले आंसर में से करंट आर वाली वैल्यू हटाऊंगा और फिर करंट आर को डिक्रीज कर दूंगा। So current answer minus equals to A of current R and then current R minus minus, right. So ये हमने सारा अपना काम कर लिया है चारों केसेस का। अब जो आंसर बन के आएगा वो मैं अपने आंसर एरे में स्टोर करा लेता हूँ उस पर्टिकुलर इंडेक्स में जो कि मेरी क्वेरी का इंडेक्स होगा, ओरिजिनल क्वेरी का। So answer of Q I dot I D X उस पोजीशन पे जो मैंने अभी करंट आंसर की वैल्यू कंप्यूट करी है उसको स्टोर कर दो, राइट। और लास्ट में जब ये सारा काम हो जाएगा तो हमें अपना आंसर एरे आउटपुट करना है। So for int i equals to 0, i less than queries, i plus plus. So हमने अपना आंसर आउटपुट भी कर दिया है। सो इसको अपने टेस्ट केस पे रन करके देखते हैं। सो हमारा गिवन एरे ये है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स है इसमें 9 और एरे के जो एलिमेंट्स हैं वो देखते हैं क्या है। 1 5 minus 2, 6 8 minus 7, 2 1 11, right. और जो हमारी क्वेरीज हमने देखी थी जब हमने सॉर्ट किया था एल आर्स को, वो देखते कौन सी थी, वो थी 7 8 1 6 और 2 7। सो तीन हमारी क्वेरीज हैं, 7 8 1 6 एंड 2 7, ठीक है। So let's run this. So जैसे कि हमने देखा हमारा आंसर आ रहा है 3 11 और 12, वो देखते हैं कैसे आ रहा है। पहली हमारी क्वेरी थी 7 से 8 की और ये 1 बेस्ड इंडेक्सिंग में है, तो ये नौवां एलिमेंट है, सातवां और आठवां, तो 2 प्लस 1 इज 3, वो बिल्कुल सही आ रहा है 3। Then 1 2 6, 1 2 6 मेरे ये वाले एलिमेंट्स हैं, राइट। इनका सम कितना होगा मेरा, one plus five six, six minus two four, four plus six ten, ten plus eight eighteen, eighteen minus seven eleven, right, और वो इलेवन बिल्कुल ठीक आ रहा है। देन जो मेरा नेक्स्ट क्वेरी थी वो थी टू से सेवन की, तो उसके जो एलिमेंट्स हैं वो ये हैं, राइट। इनका सम क्या होगा, five minus two three, three plus six nine, nine plus eight seventeen, seventeen minus seven ten, and ten plus two twelve. So ये बिल्कुल सही आ रहा है ट्वेल्व। सो देखा ऑफलाइन प्रोसेसिंग का दम कि हमने n plus q root n में अपना आंसर कंप्यूट कर लिया, और बहुत सारे सवालों में ये हमारे को काफ़ी यूज़फुल होता है। सो आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया है। तो ऐसी कोडिंग करते रहिए, अपनी कोडिंग सेंस को इम्प्रूव करिए, हमारे साथ नए नए एल्गोरिथम सीखें। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।